इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cureta 50 Dry Syrup एक एंटीबायोटिक दवा है। यह आमतौर पर बच्चों को कान, आंख, नाक, गले, फेफड़े, त्वचा, जठरांत्र संबंधी मार्ग और मूत्रपथ को लक्षित करने वाले जीवाणु संक्रमण की एक विस्तृत श्रृंखला के इलाज के लिए दिया जाता है। इसका उपयोग बच्चों और किशोरों में जटिल टाइफाइड बुखार के इलाज में भी किया जा सकता है। Cureta 50 Dry Syrup भोजन के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद दिया जाता है क्योंकि इससे बेहतर अवशोषण सुनिश्चित होता है। यदि आपके बच्चे का पेट खराब हो जाता है तो उसे भोजन के साथ देना पसंद करें। खुराक और अवधि संक्रमण के प्रकार और गंभीरता पर निर्भर करती है, इसलिए डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक, समय और तरीके से चिपके रहें। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो वही खुराक दोबारा दें, लेकिन अगली खुराक का समय होने पर दोहरी खुराक न लें। सर्दी और फ्लू के लक्षणों के मामले में अपने बच्चे को यह दवा न दें क्योंकि वे आमतौर पर वायरस के कारण होते हैं और एंटीबायोटिक्स वायरल संक्रमण का इलाज नहीं करते हैं। डॉक्टर इस दवा को खांसी और सर्दी के लिए तभी लिखते हैं जब वे किसी अंतर्निहित माध्यमिक जीवाणु संक्रमण का पता लगाते हैं। इस दवा के कुछ मामूली और अस्थायी दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे उल्टी, दस्त, जी मिचलाना, पेट में दर्द और एलर्जी। आमतौर पर आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल हो जाने के बाद ये एपिसोड कम हो जाते हैं। हालांकि अगर ये दुष्प्रभाव आपके बच्चे के लिए बने रहते हैं या परेशान करते हैं तो बिना किसी देरी के डॉक्टर को रिपोर्ट करें। एलर्जी, हृदय की समस्या, रक्त विकार, जन्म दोष, वायुमार्ग की रुकावट, फेफड़े की विसंगति, जठरांत्र संबंधी समस्या, त्वचा विकार, यकृत हानि और गुर्दे की खराबी के किसी भी पिछले प्रकरण सहित अपने बच्चे के डॉक्टर को अपने बच्चे का पूरा चिकित्सा इतिहास बताएं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र उपचार की योजना बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।